नमस्कार दोस्वों आप शबी का बहुत बहुत श्वागते दोस्वों केशे हैं आप शबी उम्मिद करते हैं कि बगवान महावली हनुमान जी के श्रबाशी आप शबी बहुत अच्छे होंगे अपने घर में स्वस्त होंगे दोस्वों आप शबी को बता दी कि आने वाले 48 गंडों का शमय आप शबी के जुनकाल में महावली हनुमान जी लेकर आने वाले हैं दश बड़ी खुशकवरी जिनें शुन लेंगे जिनें जान लेंगे तो दोस्तों शारा परिवार खुशियों शे मिठाई बांटेंगी और घर परिवार में एशी खुशियों के लहर और दोस्तों में आप शुनकाटों के नीधान महावली हनुमान जी आप शुपी लिए बड़ी खुशकवरी लेकर आए हैं ज्यादोस्तों थो दोस्तों हमारा आपशिवी से बस यही विदम रने दर रहेगा कि आज की इस वीडियो को आप बहूल कर भी मिशना करें और दोस्तों शुरू से लेकर अंत तक बिल्कुल ही ध्याशे शमय निकाल कर देख लीजिएगा जे दोस्तों जो भी वक्त आज की इस वीडियो को अंत तक देख लेगा और जो भी बात हम बताने वाले हैं उन्हें शुन लेगा तो दोस्तों महावली हर्मान जी का अशी मश्रिबात उन शबी के जूनकाल में शदे पड़ेगा जी है दोस्तों शाद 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 आप शिवी को बता दें कि ये अश में जो भी बड़ी कुछ कबरी आपको मिलने वाली है, कौन-कौन से चितरों में मिलने वाली है और दोस्तों इन शाद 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 आई शंकर मोजन जोड़ लिखेगा दोस्व महावली हरुमान जी का शिम शुरवाद आप शिभी को प्राप्थ होगा जिवनकाल के शारी कष्ट देरे देरे शिमाप्थ हो दे जाएंगी जिए दोस्व तो आई दोस्व बात करते हैं शुरुवात करते हैं भगवान श्रीकि केश्व जीना है यह हमें श्रीमत भागवद गीता शिखाती है दोस्व श्रीमत भागवद गीता में यह पी लिखा है कि इश्वर रिंसान से बहुत प्यार करता है और उनकी अंतरात्मा पर बार बार दस्तक देता है उसकी आत्मा को जागरित करने के लिए प्रंतु कोई तक्तिर वाला ही दिल की आवाज को शुन पाता है, जियां दोसों, जिनके भी अच्छे कर्म, जिनके भी अच्छे नैत्रुतों होते ही, वही भगवान के इस नैत्रुतों को शमझ पाते ही, भगवान के इस अश्पर्ष को शमझ पाते ही, जियां दोसों, तो दोस्तों बात करते हैं कि अगले 48 घंटों के अंतर आप शबी के जिवनकाल में महावली हनुमान्ज के शरबाशी कौन-कौन शी बड़े और महत्पुन बदला होने वाले हैं कौन-कौन शी दस बड़े खुशकवरी आपको मिलने वाले हैं शाती कौनसी विश्चेश बातों का आपको ध्यान भी रखना होगा दोसों निश्विकी महत्पुन जन कर देंगे दोसों अंतर तक ध्यान शी दिखीएगा तो आई दोसों बात करते हैं पूरे विस्तार ची दोसों यह में कोई भूमे शमंदी घरित परोफ्त का काम शंपन हो सकता है धर्मकर्म शमंदी कारियों में भी आपकी विसेश यह समय रूजी रहेंगी तथा आपका निश्वार्त योगदान समाज में भी आपका मांशमान और फिर इजद परितिष्टा में भी बड़ोत्री करने वाले हैं दोस्तों यह में आर्थक इस्ति भी आपकी बैदर रहेंगी इसको प्राद दोस्तों यह आपके शावधनी को लेकर बाद करें तो दोस्तों यह में आएके शाथ साथ खर्चे भी बढ़ेंगे अपनी फिजल करजी पर आपको यह अंकुष लगाना चाहिए दोस्तों कि खास प्यक्ति के दोरा ही आपको कुछ नौक्षान यह में हो शकते हैं तो दोस्तों यह में पैतर होगा कि भारी शंपरकों से आपको दूरी रखना चाहिए दोस्तों प्रिस्तिती को कुरोध के बजाए शांती पुन तरिकेशे निप्टाएं तो आपके लिए ज्यादा कुछ रहेगा और इसको प्राद दोस्तों यह में आपको बता दें कि किसी के भी शाथ मिल शुष्ट करें यह आपके लिए बैतर होंगे ज्यादि आप नए घर क tyreना चाहते हैं या फिर नहीं घर को शिट करना चाहते हैं तो दोस्तों इन बातों में देरी हो शक्ति हैं यह में आपको दहरी लखने की और शक्ता होगी और इसकोप्राँ दोसों येश्व में आपकी लिषी होगे आपको बतादे की दोस्तों आपकी राश्वी के लिए जव čाे होगी जो गतशनी होगी ये मिलेगा आप किसी कमजोरीफ इस हमें harsh हाशिल करने वाले हैं दोसों परन्तु आलशोप पीर ज्वादा बोज मस्तिके शमय समय को यह समय वष्ट मा करें यह आपके लिए वहतर toim्य क्योंकि दोस्तों यह समय को भरपूर वूप्यों करने का शमय होगा तो दोस्तों यह मैं बिलकुल नगवाएं और अपने यूझे कारिवों के प्रति अपनों द्यान को गिइंद रहें दूस्तों ऐसे महूंगी आप को बता दें के दोस्तों यदि आप काम नए तरीके से शुरू करना चाहते हैं तो उस्षे शम्मदित निरले लेने के लिए आपको अधिक वक्त यश्मी लग सकता है परिवार के किसे व्यक्ति के शाथ मद्वेद होने के वज़शे भी कुछ कामा में तेरी हो शकती है जेवें सेली को शुधारने के वशकता होगी जिसे दोस्तों आपके लिए मन चाहे रिजल्ट पाना आशान होगा परिशक प्रावार दोस्तों यह शम्मदित आपके लिए जयसे महोंगे आपको बता दें कि दोस्तों यह शम्मे एमोशनल होने के बजाए चत्युराई वर वीडिएक शे आपको काम लेना चाहिए दोस्तों बिवक्षी अलीघी से लिया हुआ काम आपकी पक्षिप करना चाहिए कि इन अब बंढवार नंहो तो दोस्तों रूपिय पेशे के मामले में भी किशी पर भरशार ना करें आपकी गोईजना ईष्मे गलत हो शकती है इसलिए दोस्तों ईष्मे उस पर पुनर विचार आपको करना चाहिए अत्यदिक गुष्छा आपके लिए यश्मे आपके स्वास्थ और आपके कारयोक में हानी का कारण बरच चुगता है इस लिए दोस्तों यश में आपको दहरी बना कर रखना चाहिए और इसको बराण दोस्तों यश में आपके लिज़ समयोंगे आपको बता दें कि आपको कई शारी बातों की चिंता का नुभव होगा दोस्तों अधिक विचार करके आपके वल चिंता बढ़ा रहे हैं दोस्तों यदि समस्या का शमदान खुद से नहीं मिल पा रहा है तो दोस्तों किस्ची की मद्द लेना यश में आपके लिए आउश्य होगे दोस्तों आपको बता दें कि भावनों को कावु में रखकर पिस्थिती का हल रूने की आप कोशिश करें और यश में आप अच्छी हल भी डून पाएंगी और इसके प्राणा दोस्तों यह शमय आपके लिए जमने होगे आपको बता दें कि आपका संतुलित वहवार सुब और असुब दोनों पक्षों में बहतर संदुरन बनाकर रखेगा अगर दोस्तों अस्तान परिवर्तन शमन्दी कोई भी उजनाब बन रही है तो दोस्तों यह शमय है आपके लिए उश पर कोई भी महत्पुन कारिश शम्पन होज रखता है राज की मामलों में भी केश शमन्दी स्थियां आपके पक्ष में रहेंगी शाती दोस्तों दोसरों के मामले में हस्पेक्ष ना करें अकारन ही लोग आपके खिलाब हो जाएंगे इस बात के आपको ध्यान रखना चाहिए शादी दोस्तों आप जो है येश में अपनी आर्थिक स्थिति काभी ध्यान रखें किसी भी कारे में व्यर्थ ही पेशा खर्चना करें ये आपके लिए बैतर होगी आपके लिए उसे महोंगे आपको बता दें कि दोस्तों आप शम्मदित सभी बातों में संदुलन बाराया रखने की आपके जो कोशिज होंगी ये इसमेश सफल होगी फिर भी दोस्तों विचारों में शकारतमकता और आपको फोकस बढ़ाने के अत्यांत आवशकता होगी आपके वाई शाय की तो दोस्तों ये जन सब्परकों का दाइरा अधिक विस्तरत होगा परन्तु अभी वह पारी गद्विदियों का गंपिरता वफिरबारी की शियम उल्लेकर करना आपके जरूरी होगा दोस्तों शिनियर्श लोगों के साथ समन्द खराब नो करें तथा बदलते प्रिवेश में अभी लाप की उतनी उम्मिद ना रखें जितनी आप रख रहे हैं दोस्तों ये श्मे आपके लिए बैतर होगे कि आपको कार्यों पर अपने ध्यान को गंदर रखें और श्कुप्राण दोस्तों ये श्मे आपके केरिर के लिए जो समय होंगे आपको बता दें कि वायुषाय में इस्तियां ये श्मे बैतर भी रहेंगी कुछ हलकी भूकी परिशानियां तो आएंगी पर दोस्तों समय रहते उनका हल भी निकलेगा नई प्रॉप्टी और नई लोगों से ववायर करते श्मे आपको ये श्मे सचीत रहना चाहिए दोस्तों शादे करमचारियों की गतिदियों पर भी ये श्मे आपको नजर रखना चाहिए और इसको प्रावशाली वेक्तियों के शाथ अपने शम्मनों को और अधिक मजबुत करें ये शम्मन आपकी तरकी फायदमन शाबित कराने वाले हैं दोस्तो मचनरी श्टाप आदी से जुड़े छोटी मोड़ी परिशानिया उट सकती है उन पर काम करना परिशानियों से निकाल देगा तो दोस्तों ये शम्मन जरूर उन पर काम करें और इसको प्राव दोस्तों ये शम्मन आपके केरेर के लिए शम्मनोंगे आपके वायशाय के लिए शम्मनोंगे आपको बता दे इसलिए दोस्तों यश्मी सिंधा करने की आउशक्ता निभी नहीं होगी अब लाइब के लिए समय होगे आपको बता दे कि जो इसाती के शाथ किसी भी बात को लेकर तकरार भी हो शकती है इस बात का आपको ध्यान रखना चाहिए प्रेम शुमदों में भी आप यश्मी समय वर्तना करें यह आपके लिए बैतर होंगे और इसके प्रादो से शुमए आपके लव लाइब के लिए समय होंगे आपके पारिवरिक जीवन के लियाश चे अचार हैगा प्रेम शुमदों में गलत फिर्मिया उत्पन हो शकती है इन्हें अपने काम पर हावी नौ होने दे यह आपके लिए बैतर होंगे और इसके प्रादो से शुमदों में अगर आपके स्वास्त देने सिहत को लेकर बात करें तो दोस्तों यह में साड़ी कमजोरी और जोडों में दर्द की शमस्याल आपको परिशान कर सकती है आईरुविदिक इलाज आपके लिए बहुत ही उ और इसके प्रादो से शुमें बुरी आतों तो था बुरी स्रंगत से आपको दूरी बना कर रखना चाहिए परिवार के किसी वरिश रदस के श्वासमंदी टेंसर भी आपको यह शुमें रहने वाले हैं